Hello everyone, welcome to my YouTube channel Jharkhand GK special series की क्लास नंबर 24 है। यहाँ पर हम लोग एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं और आपको एज अ टेस्ट देना है और क्लास के लास्ट में कितने क्वेश्चंस के आंसर करेक्ट हुए, यानी कि आपको अपना स्कोर बताना है कमेंट सेक्शन में। और ये जो क्लास है ना डेली सेवन पी में अपलोड हो जाती है, इसीलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। ओके, तो चलो फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है यहाँ पर, झारखंड के पहले गैर भाजपा मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? शिबू सोरेन, रघुवर दास, अर्जुन मुंडा और Babulal Marandi. Right answer will be the option first जो कि है शिबू सोरेन। और अब तक झारखंड में कितने मुख्यमंत्री बन चुके हैं? तो छः कोई जो है ना मुख्यमंत्री बन चुके हैं, ठीक है। और ये जो रघुवर दास, अर्जुन मुंडा, बाबूलाल मरांडी हैं, ये भाजपा पार्टी से बिलोंग करते हैं। और शिबू सोरेन और जो हेमंत सोरेन है, अभी वर्तमान के झारखंड के मुख्यमंत्री हैं, ये दोनों जे एम एम पार्टी से रिलेटेड हैं, है ना, संबंधित है। और एक जो है निर्दलीय पार्टी से हैं मुख्यमंत्री बने थे, उनका नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना। और इतना जो मैं यहाँ पर बताई ना, मैं ऐसे ही नहीं बताई। और ये क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर बुक में मिलेगा, जितने भी पी वाई क्यूज़ वाले बुक होते हैं, आप किसी भी बुक को उठा लीजिए, इसमें आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। ओके, अब यहाँ पर शिबू सोरेन की बात की गई है तो देख लेते हैं। शिबू सोरेन जो है ना तीन बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं झारखंड के। 2 मार्च 2005 से लेकर के 12 मार्च 2005 तक बने थे सबसे पहले, यानी कि 10 दिन तक ये कार्यरत थे। इनका जो टेन्योर था सबसे पहले जब मुख्यमंत्री बने थे तो 10 दिन का था, ये आपको याद रखना है। सेकेंड बार कब बने थे मुख्यमंत्री यानी कि सीएम, तो ये 27 अगस्त 2008 से 18 जनवरी 2009, और इसके बाद ही राष्ट्रपति शासन लागू हो गया था। ये आपको सेकेंड टाइम का याद रखना है। और थर्ड जो है 30 दिसंबर 2009 से 31 मई 2010 तक ये मुख्यमंत्री रहे थे, यानी कि तीन बार, ठीक है। और ये झारखंड मुक्ति मोर्चा जे एम एम से संबंधित हैं, तीन बार मुख्यमंत्री बने। सबसे पहले जब मुख्यमंत्री बने थे वो 10 दिनों के लिए बने थे, ये इतना पॉइंट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर, झारखंड के निर्दलीय मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो देखो वो क्वेश्चन आ गया, रघुवर दास, हेमंत सोरेन, शिबू सोरेन और मधु कोड़ा है। तो निर्दलीय जो मुख्यमंत्री थे ना ये मधु कोड़ा, ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है। और ये कब से कब तक कार्यरत थे? तो ये 2006 से लेकर के 2008 तक, इतना आपको याद रखना है इनका टेन्योर। यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए मधु कोड़ा जो है निर्दलीय मुख्यमंत्री बने थे 14 सितंबर 2006 से लेकर के 27 अगस्त 2008 तक थे। और ये क्वेश्चन भी पी वाई क्यू है। और जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन है ना सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही हैं। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर थर्ड नंबर क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लागू हुआ है? तो झारखंड में यहाँ पर ये क्या टाइपिंग हो गया है, झारखंड राज्य में राष्ट्रपति शासन जो है ना यहाँ पर तीन बार लागू किया गया है। और कब कब एक बार देख लेते हैं। 19 जनवरी 2009 से 29 दिसंबर 2009 तक, यानी कि लगभग यहाँ पर एक साल का लगभग, ठीक है, मैं कम, कंप्लीट नहीं बोल रही हूँ। उसके बाद 1 जून 2010 से लेकर के 11 सितंबर 2010 तक, देन 18 जनवरी 2013 से लेकर के 12 जुलाई 2013 तक। इतना आपको याद रखना है कि तीन बार यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर, मुंडाओं में वधु मूल्य को किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए और सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड ही हैं। तो मुंडाओं में यानी कि मुंडा जनजाति जो है इसमें वधु मूल्य को क्या कहा जाता है? तो गोनोंग टाका कहा जाता है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, गोनोंग टाका आंसर हो गया। और ऑप्शन में जैसे पोन देखने को मिला, ये क्या होता है? तो संथाल जनजाति का वधु मूल्य को पोन कहा जाता है। और घोटुल क्या होता है? तो संथाल जनजाति का जो युवागृह होता है ना उसको घोटुल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव है, कोरवा जनजाति कितने शाखाओं में बटा हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये आप आंसर यहाँ दिख गया, ऑप्शन सेकंड करेक्ट आंसर होगा। तो ये दो शाखाओं में बटा हुआ है, कौन कौन सा हम लोग ये भी देख लेते हैं। पहाड़िया कोरबा एक होता है और दूसरा जो है यहाँ पर बिहरिया कोरबा होता है, ये दो शाखाओं में बटा हुआ है। नेक्स्ट है यहाँ पर खड़िया जनजाति कितने शाखाओं में बटा हुआ है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होता है। ऑप्शन हैं थर्ड तीन, चार, दो और पाँच। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो कि है तीन है। और देख लेते हैं कौन कौन सी है, तो पहाड़ी खड़िया है, दूध खड़िया, ढेलकी खड़िया, ये तीन जो है ये खड़िया जनजाति की शाखाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर सिक्स नंबर, झारखंड में कितने ताप विद्युत परियोजनाएं चल, चलाई जा रही है? पाँच, चार, सात और तीन। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर जो कि है, सॉरी ऑप्शन सेकंड जो कि है चार। और कौन कौन से इसको भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर ही लेते हैं। बोकारो ताप विद्युत गृह है, चंद्रपुरा, पतरातू और तेनुघाट, ये चार नाम आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर कितना था? अच्छा सिक्स, उसके बाद सेवन, ठीक है। यहाँ पर चक्रधरपुर रेलवे डिवीज़न निम्न में से किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? पूर्व मध्य रेलवे, दक्षिण मध्य रेलवे, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड जो कि है दक्षिण पूर्व रेलवे, ठीक है। और ये अनुमंडल है, चक्रधरपुर क्या है, ये अनुमंडल है, यानी कि डिवीजन यहाँ पर तो दिया ही हुआ है। हाँ, यहाँ पर एट नंबर क्वेश्चन है, चिंतामणि मंदिर झारखंड के किस ज़िले में स्थित है? पलामू है, गुमला, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम। राइट आंसर यहाँ पर आप देख रहे हैं, ऑप्शन जो है सेकेंड राइट आंसर होगा गुमला में है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नाइन नंबर, बेतला राष्ट्रीय उद्यान भारत के शुरुआती बाघ होगा यहाँ पर, बाघ अभयारण्य में से एक है। जो बेतला है इसका आपको कंप्लीट ना, जो नाम है उसको बताना है, ये तो संक्षिप्त में है। करेक्ट आंसर इसका होगा, आपको पता है तो कमेंट करते जाओ। और ये मैं कल वाली सेशन में भी पूछी थी कि बेतला का फुल फॉर्म आपको लिखना है, तो एक स्टूडेंट ने जवाब दिया था। देखो आप जब कमेंट करते हो ना तो लगता भी है कि हाँ बच्चे देख रहे हैं, सीख रहे हैं, जो क्वेश्चन पूछती हूँ उसका कमेंट कर रहे हैं। तो जो भी मैं यहाँ पर पूछती हूँ ना, आप आंसर कमेंट करते हुए जाना, ओके। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Bison, elephant, tiger, leopard, axis axis, ठीक है। बी से बाइसन, ई से एलिफेंट, टी से टाइगर, एल से लेपर्ड, ए से एक्सिस एक्सिस। इंग्लिश में यहाँ पर देख लो नाम, ये देख रहे हैं जैसे कि bison, elephant, tiger, leopard, axis axis है, ठीक है। और ये अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये लातेहार जिले में स्थित है। बेतला जो क्या है ये राष्ट्रीय उद्यान है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में की गई थी। यह बाघों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है, फेमस है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पर, इनमें से कौन सा कोयला क्षेत्र झारखंड में नहीं आता है? क्वेश्चन सही से पढ़ना है, नहीं आता है, और जल्दबाजी में आपको क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। कल एक क्वेश्चन का आंसर मैं मतलब ऑप्शन में तो सही बताई थी सेवनटीन एटी फाइव, ठीक है। जब मैं एक्सप्लेन कर रही थी तो जल्दबाजी में मैं वहाँ पर नाइनटीन एटी फाइव बोल दी थी, जिसमें तिलका मांझी को फांसी कब दी गई थी। तो आप लोग करेक्शन कर लेना, क्लास को देखे हैं तो। और वैसे मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर देती हूँ, जिसका भी आंसर मैं अगर गलत बता देती हूँ, ठीक है, तो आप एक बार कमेंट सेक्शन को भी चेक कर लेना ताकि आपका भी गलत ना हो मेरी वजह से। तो इसका देखो कौन सा नहीं है कोयला क्षेत्र झारखंड का, तो राइट आंसर होगा ये सिंगरौली होगा। ये कहाँ पर है सिंगरौली? तो ये एमपी में पड़ता है, एमपी यूपी में ये पड़ता है। आंसर यहाँ पर आप देख लिए। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, कोडरमा हजारी कोडरमा हजारीबाग औद्योगिक क्षेत्र किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर होगा ये अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। कोडरमा तो ये अभ्रक के लिए है ही, इसके बाद हजारीबाग और गिरिडीह में भी अभ्रक पाए जाते हैं, तो राइट आंसर यही होगा। एक्सप्लेनेशन में यहाँ देखो, अभ्रक अत्यंत हल्का खनिज होता है, ये आग्नेय तथा परिवर्तित चट्टानों के परतों से मिलता है और झारखंड में भारत का लगभग 58 परसेंट अभ्रक का संरक्षित भंडार कहाँ पर है? तो ये झारखंड में है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर, अच्छा यहाँ पर और है, यह क्षेत्र कोडरमा के साथ साथ हजारीबाग और गिरिडीह जिले में भी विस्तृत है और यहाँ पर भी हजारी हजारीबाग गिरिडीह में भी अभ्रक पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, संथालों में सामाजिक बहिष्कार को क्या कहा जाता है? ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो संथालों में देखो, संथाल जनजाति जो है सबसे बड़ी जनजाति है झारखंड की और भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। और संथाल लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? संथाली भाषा बोलते हैं। तो, तो आठवीं अनुसूची जो है ना संविधान के, इसमें ट्वेंटी टू लैंग्वेजेस यानी कि बाईस भाषाएं हैं, उसमें से संथाल भाषा, संथाली भाषा एक है। तो इसको भी आपको याद रखना है। और ये सबसे बड़ी जनजाति है, बत्तीस जनजातियां हैं झारखंड में, इसमें से सबसे बड़ी है। इसमें सामाजिक बहिष्कार को क्या कहा जाता है? तो बिटलाहा कहा जाता है। आपको कंफ्यूज नहीं होना, बहिष्कार नहीं कहा जाता है, ओके, ये बिटलाहा कहा जाता है। और जब इसको अगर समाज से बाहर कर दिया जाता है, उसके बाद भी समाज में आने का भी प्रोसेस है, उसमें भोज वगैरह दिया जाता है। ये मैं आपको जब संथाल जनजाति पढ़ाऊंगी, इसके क्वेश्चंस कराऊंगी, तो वहाँ पर हम लोग कंप्लीट इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे डिटेल में। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्टीन है, धुमकुड़िया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? तो धुमकुड़िया जो है ना, ये उरांव जनजाति की सामाजिक संस्था है और उरांव झारखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। संथाल के बाद ये उरांव, उसके बाद मुंडा दिन हो आता है। धुमकुड़िया उरांव जनजाति, धुमकुड़िया को ही ना उरांव जनजाति का युवा गृह भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, बैगा प्रजाति देश को पवित्र जानवर कहते हैं। तो बैगा जो है ना, बैगा जनजाति लोग ये बाघ को अपना पवित्र जानवर मानते हैं। यहीं से इस जनजाति बाघ से ही रिलेट करता है ये वाला शब्द, आप अच्छे से देख लेना। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, झारखंड राज्य गठन के समय कितने प्रमंडल थे? हर किसी को पता होता है कि झारखंड राज्य गठन के टाइम में 18 जिले थे, उसके बाद 6 जिले बनाए गए और वर्तमान में 24 जिले हैं। लेकिन प्रमंडल बहुत कम किसी को पता होता है और ये पी वाई क्यू है। तो उस टाइम में ना चार प्रमंडल थे और पांचवा जो प्रमंडल है ये कौन सा बना है, चलो देखते हैं। पांचवें प्रमंडल के रूप में कोल्हान प्रमंडल का गठन कब किया गया था? 2003 में किया गया था। और कहाँ से दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल को विभाजन कर कोल्हान प्रमंडल बनाया गया। और कोल्हान प्रमंडल में कुल कितने जिले हैं? तो यहाँ पर तीन जिले हैं। पहला है ईस्ट सिंहभूम आपको देखने को मिलेगा, दूसरा है वेस्ट सिंहभूम और तीसरा है सरायकेला खरसावां। ये तीन जिले कहाँ पर हैं? तो ये कोल्हान प्रमंडल में है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सिक्सटीन है, यहाँ पर विश्व नहीं होगा, यहाँ पर ये होगा, ठीक है, बिसुआ मेला। टाइपिंग मिस्टेक हो जाता है तो आप उस पर ध्यान मत देना, जो मैं यहाँ पर बताती हूँ उसको देखना। बिसवा मेला झारखंड के किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर, अच्छा ऑप्शंस को देख लेते हैं, गोड्डा, पलामू, सिमडेगा, जामताड़ा। करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट जो कि है गोड्डा। इस मेले का आयोजन गोड्डा जिला के बसंत राय प्रखंड में किया जाता है, जो प्रत्येक वर्ष 14 अप्रैल को मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवनटीन है, बंगाल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तेलियागढ़ी, धनबाद, चतरा और इधर ऑप्शन रामगढ़ है, तो राइट आंसर इसका आपको बताना है। ऑप्शन सेकंड जो है ना, ये करेक्ट आंसर होगा। तेलियागढ़ी को बंगाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है और छोटा नागपुर का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? दैट इज़ चतरा जिला। नेक्स्ट है एटीन नंबर क्वेश्चन, साहित्य अकादमी युवा सम्मान 2018 झारखंड के किस व्यक्ति को दिया गया था? Suchitra Hansda, Parimal Hansda, Maina Tudu and Rani Murmu. Right answer होगा ऑप्शन फोर, साहित्य अकादमी युवा सम्मान 2018 दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर, राज्य के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले पश्चिमी सिंहभूम का लिंगानुपात कितना है? लिंगानुपात होता क्या है? एक हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या कितनी है, इसे ही लिंगानुपात कहा जाता है। तो सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला जो है ना, ये पश्चिमी सिंहभूम है, यानी कि मान लो एक हज़ार पुरुषों की संख्या है यहाँ पर, तो उससे अधिक महिलाओं की संख्या है, यानी कि एक हज़ार पाँच। तो सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो पश्चिमी सिंहभूम। और कितना है पूछेगा तो ये ऑप्शन फर्स्ट जो कि है एक हज़ार पाँच याद रखना है। और पश्चिमी सिंहभूम जो है ना, चौबीस जिलों में से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी सिंहभूम। ये कहाँ पर पड़ता है? कोल्हान प्रमंडल में पड़ता है, झारखंड के दक्षिणी साइड में, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर twenty number question, Tata Timken किस उद्योग से संबंधित है? वाहन, औद्योगिक मशीन, स्टील और नेक्स्ट ऑप्शन यही राइट आंसर होगा रोलर वायरिंग्स। तो राइट आंसर वायरिंग्स या वायरिंग्स, वायरिंग्स होना चाहिए। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यहाँ से आपको थोड़ा बहुत भी लगा ना कि आपका प्रैक्टिस रिवीजन हो गया या फिर एक दो क्वेश्चन नए नए सीखने को मिले, तो आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना, रिकमेंड कर देना कि ये चैनल है, यहाँ पर भी झारखंड जी के कराया जाता है, तो विजिट कर सकते हैं, ओके। और आप कमेंट करना कितने क्वेश्चंस के आंसर करेक्ट हुए, स्कोर बता देना। चलो फिर मिलते हैं अब नेक्स्ट सेशन में। और अच्छा, इससे पहले आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना, जो कि है अपना कंप्लीट लिखना, जैसे मैं यहाँ पर लिख रही हूँ एज इट इज़ लिखना है, notebooks लिखना है, कहीं पर भी स्पेस नहीं देना है। लास्ट में टू जीरो यहाँ पर आप ज्वाइन हो जाना, जिसमें मैं आपको ये पीडीएफ दे दूँगी और पीडीएफ के लिए ज्वाइन हो जाना, ठीक है।